Research methods in education आपके बीएड के प्रोग्राम का एक अहम कोर्स है, लेकिन अमूमन जब भी तलबा से बात हो तो उनके ज़हन में पहला सवाल ये आता है कि ये कोर्स उन्हें क्यों पढ़ना चाहिए, जबकि वो बीएड के प्रोग्राम में टीचर बनने के लिए दाखिला लेते हैं और तैयारी करते हैं। तो एक टीचर को Research Methods के कोर्स की क्या ज़रूरत है? असल में आप देखें तो रिसर्च कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हम इस कोर्स से पहले अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं करते। आपकी ज़िंदगी में जब भी आपको किसी मसले का सामना करना पड़ता है, कोई चैलेंज आता है, किसी सवाल का जवाब ढूंढना होता है, तो ये हमारी फितरत में शामिल है कि हम उसके बारे में पहले तहकीक करते हैं, मालूमात इकट्ठी करते हैं, अपने टारगेट को जहन में रखते हुए इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं और फिर उसके नतीजे में हम कोई न, कोई कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं, कोई फ़ैसला करते हैं। सो रिसर्च कोई ज़िंदगी से हटी हुई चीज़ नहीं है, ज़िंदगी से अलहदा चीज़ नहीं है। ज़िंदगी के तमाम मामलात में हम अपने मसाइल के हल के लिए कमो बेश जो तरीके इस्तेमाल करते हैं वो किसी न किसी तरह रिसर्च से मुंसलिक होते हैं। सो ये एक इंस्टिंक्टिव चीज़ है, हमारे अंदर मौजूद है। दूसरी, जब हम एजुकेशनल रिसर्च की बात करें, इस पर्टिकुलर कोर्स की बात करें, तो देखिए बेसिकली क्या है, जो आपके सामने स्लाइड पे जो लाइनें लिखी हुई हैं, अगर आप पढ़ें तो क्या हम यही तरीका इस्तेमाल नहीं करते ज़िंदगी के हर मसले को देखने के लिए? हम एक सिस्टमेटिक तरीके से अपने मसले के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं कि इससे पहले लोग इसके हल के लिए क्या करते रहे, फिर डेटा इकट्ठा करते हैं कि हमारे मसले को हल करना हो तो उसके लिए हमें कहाँ कहाँ से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, उस इंफॉर्मेशन को कैसे इस्तेमाल करेंगे और इस्तेमाल करने के बाद कैसे हम किसी नतीजे पे पहुँचेंगे या किसी हल की तलाश कर सकेंगे। ये कोर्स सिर्फ़ और सिर्फ आपको पर्टिकुलर टीचिंग और एजुकेशन से मुतल्लिक एक्सपोजर देगा। आप बीएड के कोर्स में रिसर्च के अलावा और बहुत सारे कोर्सेज पढ़ते हैं। उन कोर्सेज का मकसद आपको आपके सब्जेक्ट यानी एजुकेशन, टीचिंग, ट्रेनिंग, इस सब्जेक्ट की philosophical, sociological, economic, political foundations जो हैं उनके बारे में इल्म दिया जाता है। फिर आप इस प्रोग्राम में यानी बीएड के प्रोग्राम के अंदर आप मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ में देखते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स को लर्निंग से मुतल्लिक क्या मसाइल हैं, हमारे टीचर्स के चैलेंजेस किस तरह के हैं। आपको एक्सपोज़ किया जाता है उन मसाइल तक जो क्लासरूम में असातिज़ा फेस करते हैं और तालिब इल्म फेस करते हैं।
इस पूरे process of teaching and learning की आउटकम्स किस तरह की होंगी। जब आप इन तमाम मसाइल के बारे में मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ के अंदर इल्म हासिल करते हैं तो जो चैलेंजेस आपको नज़र आते हैं, उन चैलेंजेस के जो हल आपके जहन में आते हैं, उनको इंक्वायर करने के लिए, उनके बारे में मज़ीद जानने के लिए या किसी ऐसे तरीक़ाकार पे पहुंचने के लिए कि इन मसाइल को आने वाले दिनों में हम हल कर सकें और अपने साथ स्टूडेंट्स के लिए टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस को बेहतर बना सकें, आप इसके लिए रिसर्च के कोर्स को इस्तेमाल करते हैं। सो रिसर्च का कोर्स कोई अलहदा से चीज़ नहीं है, बल्कि ये आपके ऑन गोइंग एक्टिविटीज़ के अंदर आपके सामने आने वाले मसाइल को एड्रेस करने के मुख्तलिफ़ तरीके सिखाने के लिए आपको ये कोर्स पढ़ाया जाता है और आप इसकी मदद से अपने एजुकेशन के रिलेटेड जो भी आपके जहन में मसाइल हैं उनको हल करते हैं। सो मुझे उम्मीद है कि इस गुफ्तगू से किसी हद तक आपके जहन में ये वाज़ेह होगा कि कि Research Methods का कोर्स हमें किस तरह से as a teacher help out करता है अपने मसाइल को हल करने के लिए। इस कोर्स के अंदर टिपिकली हम चार बड़े एरियाज़ में रिसर्च के चार बड़े एरियाज़ को एड्रेस करते हैं। प्रोसेस ऑफ रिसर्च, उसके रिलेटेड जो चैप्टर्स आप पढ़ेंगे उनकी लिस्ट आपके सामने है। उससे पहले हम फाउंडेशंस ऑफ रिसर्च के बारे में पढ़ेंगे। फाउंडेशंस ऑफ रिसर्च के साथ आप स्लाइड पे देख रहे हैं कि साइड पे एक लिस्ट दी हुई है टॉपिक्स की, आप चैप्टर्स कह लीजिए। इससे हम रिसर्च की फाउंडेशंस को समझने के लिए इन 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 मौज़ूआत के ज़रिए से इसको समझते हैं। फिर इसी इसी तरह से आप डाटा एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन एक सेक्शन होगा इस कोर्स का, जिसमें आप मुख्तलिफ़ टूल्स के ज़रिए से डाटा कलेक्ट करके उसको डाटे को इस्तेमाल करने और फिर उस डाटे से इंफॉर्मेशन ड्रॉ करने के तरीके सीखेंगे। और इसका आखिरी हिस्सा इस कोर्स का होगा जिसमें हम अपनी रिसर्च की फाइंडिंग्स को किस तरीके से लोगों तक पहुंचाना है, उनको लिखने का तरीका, जिसको आप अमूमी तौर पे अपने कोर्स में थीसिस या रिसर्च रिपोर्ट का नाम देते हैं। लेकिन रिसर्च रिपोर्ट अपनी फाइंडिंग्स को दूसरों तक पहुंचाने का एक ज़रिया है। इसमें हम मुख्तलिफ़ तरह के फॉर्मेट इस्तेमाल करके यूज़र फ्रेंडली फॉर्म में लोगों तक अपनी फाइंडिंग्स को डिसेमिनेट करने के तरीके सीखेंगे। सो इस कोर्स के एंड पे आप इन तमाम महारतों को हासिल कर चुके होंगे जो हम इस स्लाइड पे आपको दिखा रहे हैं। So welcome to the course.